हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर अपने मोटोरोला के मोबाईल में सेटिंग को रिसेट करेंगे या तो फिर आप लोग अपना पूरा फोन को रिसेट करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि वो आप लोग यहाँ पर कैसे कर पाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने motorola mobile में reset करने के लिए आपको सबसे पहले setting को open कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक option आता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसक्रीन पर आपको यहाँ पर reset option दिखेगा यहाँ पर click करिए और यहाँ से आपको जो भी reset करना है वो आप कर सकते हैं तो आप लोग यहाँ पर factory reset करना चाहते हैं तो यहाँ पर कर लिजिए इस तरीगे से क्लिक करिए और यहां से आपको नीचे में Erase all data का option आता है तो आप लोग यहां पर Erase all data कर सकते हैं दोस्तों तो एक बात का आपको यह ध्यान रखना है कि जब आप लोग Erase all data करेंगे तो आपके mobile में जो भी कुछ रहेगा वो सारी चीज़े आपके phone से delete हो जाएगा ठीक है ना तो इस बात का आपको ध्यान रखना है बट अगर आपको करना ही है आपको important है करना तो आप लोग definitely कर सकते हैं तो चलिए दो guys मिलते हैं नेश्ट वीडियो में